Namaste friends, मैं Dr. Renuka और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का टॉपिक स्टार्ट करने के पहले हम इस बारे में अपना नॉलेज कुछ अपडेट कर लेते हैं। इसके लिए हम थोड़ा पीछे से शुरू करते हैं, एक्चुअली थोड़ा ज़्यादा पीछे से शुरू करते हैं, जब मानव बंदर थे। जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही है कि हम मानवों का विकास बंदरों से ही तो हुआ है। दोस्तों, इस पॉइंट को यहाँ डिस्कस करने का बस एक ही रीज़न है कि हम उस टाइम की अपनी रीढ़ की हड्डी की स्ट्रक्चर और इस टाइम की रीढ़ की हड्डी की स्ट्रक्चर के अंतर को समझ सकें। कभी आप बंदरों की एक्टिविटी पे ध्यान दीजिएगा, वह कितना मूवमेंट करता है और अपनी रीढ़ की हड्डी के लचीलेपन को पूरी तरह से इस्तेमाल करता है। धीरे धीरे यह बंदर मानव में बदलता गया, हमारी लाइफस्टाइल चेंज होती गई, हमारे काम करने के तरीके बदलते गए, कंफर्ट आता गया और हम इंसान पूरी तरह से इंसान बन गए। इन सब में हमने सबसे बड़ी एक चीज़ मिस कर दी, फिज़िकल एक्सरसाइज करना, मेहनत करना। दोस्तों, हमारी रीढ़ की हड्डी की बनावट इस तरह से है कि it should be flexible, means इसको लचीला होना चाहिए। पर हमारे घंटों बैठे रहने के कारण या घंटों खड़े रहने के कारण और हमारा पोस्चर मेंटेन ना करने के कारण धीरे धीरे हमें कमर दर्द की शिकायत बढ़ती गई। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, घर का छोटा बच्चा कभी आपके पास कमर दर्द की तकलीफ़ लेकर नहीं आएगा, क्योंकि मूवमेंट करता रहता है। दोस्तों, आज का टॉपिक है कमर दर्द, मीन्स Backache. यह इतना कॉमन टॉपिक है कि यह कभी ना कभी किसी ना किसी को हर घर में होता ही रहता है। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे कमर दर्द के बारे में, यह हमें क्यों हो जाता है और हमारी दिन भर की दिनचर्या में ऐसा क्या गड़बड़ कर देते हैं कि ये बार-बार हमको उठ जाता है और हमारी लाइफ में ऐसे क्या रिस्क फैक्टर हैं जिससे ये पेन बढ़ सकता है और कमर दर्द के सिम्टम्स क्या-क्या हो सकते हैं और इसका होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारी कमर एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होती है जो लिगामेंट, मसल, टेंडन, डिस्क और बोन से मिलकर बनी हुई होती है। यह हमारे ऊपर के शरीर और नीचे के शरीर को जोड़ती है, हमारे बॉडी को सपोर्ट देती है और इसकी मूवमेंट में भी हेल्प करती है। टॉपिक है, हम बात करेंगे कमर दर्द हमें हो क्यों जाता है, इसके कारण के बारे में। नंबर वन, जो मैं पहले ही डिस्कस कर चुकी हूँ, आजकल का लाइफस्टाइल। आजकल की लाइफस्टाइल के कारण सबसे ज़्यादा कमर में दर्द देखा गया है। अब नंबर दो पे आता है कि शरीर में यदि कमर में कोई चोट लग गई है, कोई स्प्रेन आ गया है, कोई स्ट्रेन हो गया है, तो हमारी मसल में, लिगामेंट में Injury हो जाती है, उससे भी कमर में दर्द हो सकता है। नंबर तीन पर बात करते हैं कि जब शरीर में कोई डेफिशिएंसी या कमी हो जाती है तो भी कमर दर्द होने लगता है। जैसे कि कैल्शियम और विटामिन डी की डेफिशिएंसी से हमारे शरीर में Osteoporosis हो जाता है, जिससे कि हड्डियां और मसल कमज़ोर हो जाती हैं।
नंबर चार कारण है Arthritis. इसमें होता क्या है कि हमारे स्पाइन के बीच की जगह कम हो जाती है, जिससे कि स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेस होने लगता है और कमर में दर्द होने लगता है। नंबर पाँच पर है Slipped disc. हमारी वर्टिब्री के बीच में डिस्क होती है, वो डिस्क किसी कारण से यदि स्लिप हो जाए या अपनी जगह से खिसक जाए तो उसे Slipped disc बोलते हैं। इसमें भी कमर में दर्द होने लगता है और ये दर्द पैरों तक जाता है। दोस्तों, अब नंबर छः पे है Scoliosis. इसमें हमारी रीढ़ की हड्डी का कर्वेचर ख़राब हो जाता है, इससे हमारी कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है। दोस्तों, मैं यहाँ कुछ रिस्क फैक्टर्स के बारे में डिस्कस करना चाहूँगी जो हमारे Back pain की तकलीफ़ को बढ़ा सकते हैं। उसमें नंबर वन है एज। बढ़ती उम्र के साथ लोगों में कमर का दर्द ज़्यादा देखा गया है। Number two, pregnancy. प्रेग्नेंट महिलाओं में वज़न बढ़ने के कारण कमर पर ज़्यादा स्ट्रेन पड़ता है, इसलिए उनको दर्द हो जाता है कमर में। नंबर तीन पे इसमें यह होता है गलत तरीके से वज़न उठाने से भी कमर में दर्द हो सकता है। और लास्ट में है नंबर चार, मोटापे के कारण भी रीढ़ की हड्डी पे वज़न पड़ता है, इसलिए उसको कमर में दर्द होने लगता है। दोस्तों, यदि अब मैं कमर दर्द के सिम्टम्स की बात करूं तो उसमें सबसे पहला सिम्टम है कमर में दर्द होना। इसमें पेन ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। नंबर टू ये होता है कि कमर दर्द शरीर के दूसरे हिस्सों में भी रेडिएट हो सकता है। नंबर तीन ये होता है कि उसकी कमर में सूजन देखी जाती है। और नंबर चार ये है कि उस पेशेंट की कोई मूवमेंट रेस्ट्रिक्टेड हो जाती है, मीन्स वो कोई कोई मूवमेंट कर नहीं पाता है। और लास्ट है नंबर पाँच, उसको कमर दर्द के साथ साथ शरीर के दूसरे हिस्सों में और कमर में झुनझुनी और सुनपन फील हो सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रिकॉशंस के बारे में। ये प्रिकॉशंस तब लेने हैं जब पेशेंट को कमर का दर्द हो रहा हो। उसमें नंबर वन है कि उसको टू व्हीलर कम से कम चलाना है, ऊबड़ खाबड़ जगह पे, बम्पी रोड्स पे टू व्हीलर नहीं चलाना है। नंबर टू, उसको कोई भारी सामान नहीं उठाना है। नंबर तीन, उसको कोई भी काम जर्क या एकदम झटके से नहीं करना है। और नंबर चार, पेशेंट को नीचे ज़मीन पर नहीं बैठना है और इंडियन टॉयलेट यूज़ नहीं करना है। और नंबर पाँच, जब पेशेंट स्पाज़म में हो, मसल का स्पाज़म आ रहा हो, उसको दर्द हो रहा हो, तब कोई एक्सरसाइज या कोई फिज़िकल एक्टिविटी नहीं करना है। दोस्तों, कमर दर्द एक बहुत बड़ा टॉपिक है डिस्कशन के लिए। हमारे डिस्कशन के लिए इसमें कुछ पॉइंट्स रह गए हैं, जैसे कि Prevention, मीन्स हम हमारी लाइफस्टाइल में क्या चेंज करें जिससे कि हमें कमर दर्द हो ही ना।
और डिस्कस करेंगे कुछ और बीमारियां जैसे कि किडनी की बीमारी, constipation, महिलाओं की समस्या जिसमें कि कमर का दर्द हो जाता है। और हम यह भी समझेंगे कि जब मसल्स के कारण और लिगामेंट के कारण कमर का दर्द होता है तो उसके सिम्टम्स कैसे होते हैं, और जब किडनी या जीआईटी कंप्लेंट के कारण यदि कमर का दर्द होता है तो उसके सिम्टम किस तरह से हो सकते हैं। और साथ में बात करेंगे सिम्टम्स के हिसाब से उसके होम्योपैथिक treatment की और ऐसी कौन-कौन सी एक्सरसाइज हम कर सकते हैं जिससे कि हमको कमर दर्द में हेल्प मिल सकती है। तो प्लीज़ बने रहिएगा मेरे साथ कमर दर्द के दूसरे वीडियो में भी, जिससे कि हम इसके बचे हुए पॉइंट अच्छे से डिस्कस कर सकें। दोस्तों, यदि आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और आपके कमर दर्द या Back pain की समस्या को समझने में इससे हेल्प मिली हो तो please like, share and subscribe my video, my channel. Thank you.